मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम डिस्कस करेंगे कन्नौज कॉन्फ्रेंस के बारे में। कन्नौज जो कि Harshvardhan के टाइम पर उसकी कैपिटल सिटी थी, पहले थानेश्वर थी लेकिन बाद में उसने उसको कन्नौज ट्रांसफर कर लिया था। तो कन्नौज कॉन्फ्रेंस क्या थी? In 643 AD Harsh organise a conference in Kannauj. He wanted to get the advantages of the presence of Hiuen Tsang for the progress and the development of Buddhism. जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था कि Harshvardhan जो था वो स्टार्टिंग में शैव था। शैव मीन्स वो लॉर्ड शिवा को वर्शिप करता था, भगवान शिव की पूजा करने वाला था। लेकिन बाद में धीरे धीरे जो Harshvardhan जो था उसका इंक्लिनेशन जो था वो बुद्धिज्म की तरफ हो गया। ह्वेनसांग जब इंडिया आया था, ह्वेनसांग जो कि एक चाइनीज ट्रैवलर था, उसके टाइम पर उसने ह्वेनसांग और बुद्धिज्म रिलीजन जो था उसको प्रोग्रेस करने का अच्छा एडवांटेज समझा। तो उसने 643 में कन्नौज के अंदर एक कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करवाई। किसने? Harshvardhan ने। A large number of rulers took part. Among them 3000 Buddha monk of Mahayana and Hinayana sects, 3000 Brahmin and about 1000 learned scholar of Nalanda University. Buddhism religion में दो ब्रांचेस हैं मेन, हीनयान और महायान। तो हीनयान और महायान मॉन्क भी थे, ब्राह्मण मॉन्क भी थे। उसके अलावा जो नालंदा यूनिवर्सिटी के जो स्कॉलर जो थे, विद्वान जो थे, इंटेलेक्चुअल लोग जो थे, उन्होंने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। Participating in this said conferences, Harsh proposed the name of Hiuen Tsang for presidentship and suggested a topic relating to the Mahayana for the discussion. Harsh जो था उसने ह्वेनसांग जो था उसको उस जो कन्नौज कॉन्फ्रेंस जो थी उसका प्रेसिडेंट बनाया, यानी कि अध्यक्ष बनाया। और जो हर्ष जो था वो बुद्धिज्म रिलीजन में कौन से सेक्ट की ओर ज़्यादा इंक्लाइंड था, तो वो महायान जो सेक्ट जो था उसकी तरफ ज़्यादा उसका झुकाव था। तो महायान जो बुद्धिज्म सेक्ट जो था उसको डिस्कशन करने के लिए उसने टॉपिक दिया। This conference lasted for 23 days and Mahayana subject was publicised. A huge vihara was developed on the bank of the river Ganga in order to achieve the target. Mahayana जो सेक्ट जो था उसको ज़्यादा स्प्रेड करने के लिए, उनके जो टारगेट जो थे उसको अचीव करने के लिए Harshvardhan ने गंगा रिवर के किनारे एक ह्यूज विहार बनाया। In order to achieve the target, a statue of Buddha made of gold equal to the king was placed on a pillar of 100 feet height. Harshvardhan के बराबर का स्टेच्यू जो था गोल्ड सा बना हुआ, वो उसको वहां पर स्टेब्लिश करा। But similar statue of 3 feet height was lifted daily in the procession where in 20 kings and 300 elephants were used.
The can the canopy was raised by Harsh himself with his own hand. Canopy जो थी उसको Harshvardhan जो था वो खुद अपने हाथ में लेकर चलता था। बाकी जो स्टेचू जो था उसको लगभग बीस किंग्स और थ्री हंड्रेड एलिफेंट जो थे उससे ले जाया जाता था। While proceeding forward in the procession, Harsh used to scatter pearls, golden flowers and other precious articles. Harsh was Harsh washed the statue of Buddha with his own hand and carried it on his own shoulders up to western pillars. There he disturbed a thousand of diamonds embedded silken dress. और साथ में हर्ष जो था वो तरह तरह के जो ड्रेसेस जो थे जिसके ऊपर डायमंड जो थे एम्बेड किए जाते थे, इस तरह के ड्रेसेस जो था वो पहन के जाता था। The Vihar was specially constructed for the same occasion. By this act of Harsh, Mahayana Buddha religion spread in foreign countries also. तो Harshvardhan की जो शान शौकत और उसका बुद्धिज्म रिलीजन के प्रति जिस तरह का झुकाव था और जिस तरह की उसने वहाँ पर पूरी व्यवस्था की थी, उससे बुद्धिज्म रिलीजन जो था वो फॉरेन कंट्रीज में भी ज़्यादा स्प्रेड हुआ। He got constructed several Buddha Viharas and stupa and donated lavishly. Harsh used to organize Prayag Mahaparishad. Very very important, इसको ठीक लगाना है। हर्ष जो था वो प्रयाग में हर पाँच साल में एक महापरिषद जो था उसको ऑर्गेनाइज करता था। Harsh used to organize Prayag Mahaparishad in every five year, wherein different gods and goddesses were worshipped and the donation alms were given to the followers of different religion. क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि हर्ष जो था वो अपने जो उसका एडमिनिस्ट्रेशन का आफ्टर एवरी फाइव ईयर उसकी जितनी भी प्रॉपर्टी जो थी उसको प्रयाग में वो डोनेट कर देता था। उसके पास इवन कि उसके जो क्लोथ जो पहने हुए थे वो भी उसको डोनेट कर देता था। उसके पास में जो ज्वेलरी जो थी वो सारी चीज़ें डोनेट कर देता था। हर पाँच साल बाद प्रयाग जो प्रयाग जो था वहाँ पर वो एक असेंबली हेल्ड करता था या एक सभा बुलाता था और अपनी सारी जो प्रॉपर्टी जो थी उसको डोनेट कर देता था। Prayag Sabha in six hundred forty three AD Harsh organize another conference Prayag Sabha in Prayag. Harsh arrange such conferences for thirty years. 643 में भी हर्ष ने प्रयाग में भी एक कॉन्फ्रेंस बुलाई। ऐसी कॉन्फ्रेंसेस लगभग उसने थर्टी इयर्स तक चलाई। The conference of 643 AD was the sixth conference organized by Harsh. The conference was organized on the sandy land located on the confluence of Ganga and Yamuna rivers in Prayag. जहाँ पर प्रयाग के अंदर गंगा या यमुना जहाँ का जिनका संगम होता है, कॉन्फ्लुएंस का मतलब होता है संगम, मिलन, तो उस जगह पर प्रयाग में हर्ष ने एक कॉन्फ्रेंस बुलाई जो कि वो सिक्स कॉन्फ्रेंस थी और ऐसा उसने थर्टी इयर्स तक किया।
Harsh arranged such conference for 30 years. The conference was attended by the 18 royal friends of Harsha and the Hiuen Tsang. More than 50,000 persons were present in this conference. Special arrangements were made for their fooding and lodgings. For the first day program, a statue of Buddha was placed there and countless dresses and precious articles were disturbed, uh, distributed among the people. सीधा सीधा समझे इसको तो हर्ष जो था उसने वो प्रयाग में एक कॉन्फ्रेंस बुलाई या एक कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की और हर्ष ने उसके अंदर अपनी जो मोस्ट ऑफ प्रॉपर्टी जो थी उसको डोनेट कर दिया। ये सीधा इसका मतलब निकलता है। On the second day and third day idols of sun and Shiva were worshipped. Worshipped. On the fourth day, alms were given to the Buddha monk. On the next day, alms were provided to the Brahmans. The followers of Jain and other religions were given alms for 10 days. तो ये जो कॉन्फ्रेंस जो थी वो बुद्धिस्ट के लिए नहीं थी सिर्फ, उसमें ब्राह्मण भी थे, उसमें जो दूसरे जैन भी थे, बुद्धिज्म भी थे, यानी कि सभी रिलीजन के जो लोग जो थे उनका Harshvardhan जो था वो रेस्पेक्ट करता था। Thereafter monk from distant places were provided alms. In the next month, poor, orphan and the physically disab- disabled person were helped. Uh, this function continued and concluded in 75 days when Hiuen Tsang has described. Till now, the total amount saved during the period of 5 years has been exhausted. Nothing remained except the horses, elephant and military ele- appliances and the maintenance of good services. Harshvardhan ने अपनी सारी प्रॉपर्टी जो थी उसको डोनेट कर दिया। ह्वेनसांग ने अपनी किताब में लिखा कि हर्ष ने अपना सब कुछ जो था वो डोनेट कर दिया, सिवाय इसके पास में क्या था, जो मिलिट्री से रिलेटेड जो भी उसके इक्विपमेंट है वो हॉर्सेस थे, एलिफेंट्स थे, या और दूसरी जो मेंटेनेंस के लिए गुड्स और सर्विसेज के लिए जो चीज़ें ज़रूरी थी तो थी वो, बाकी मोस्ट ऑफ प्रॉपर्टी जो थी वो Harshvardhan ने डोनेट कर दी। Beside them the king had donated his own attires, attires मतलब वेशभूषा, diamonds, garlands, necklace and the shining head crown etcetera without any discrimination. मतलब उस टाइम उसने जैन, बुद्धिज्म, ब्राह्मण इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया, सारे लोग जो थे उन लोगों को उसने उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। After donating everything, he asked from clothes, clothes his sister Rajshri and putting them on. He worshipped the Buddha of all the ten direction and felt pleasure that his all wealth was existed for the donation and the religious purposes. Uh, the description about such conferences organized by Harsha expressed clearly that his generosity has had crossed all the old limits. Uh, we have not heard about any such king who had Ever donated his everything for the providing uh, solace to his subjects people. In this way, Harsha spread the mess, message of humanity, of religious uh, tolerance and the encouraged the noble feeling of humanity in the public. अगर Harshvardhan के हम देखें पूरा पढ़े तो हमें ये समझ में आता है कि शायद ऐसा कोई रूलर जो था वो ज़माने में या पिछले सालों में नहीं हुआ जिसने अपनी सारी प्रॉपर्टी जो थी वो पब्लिक वेलफेयर के लिए डोनेट कर दी। एक तरह से इस हर्ष का ये जो काम जो था उसमें उसकी जेनरसिटी और ह्यूमनिटी जो है वो हम देख सकते हैं। Harsha spend 25 percent of revenue of his state. Harsha spend more mental achievements, education and giving awards to the learned intellectuals. Harsha patronized many scholars, etc. Harsha patronize many scholar मतलब बहुत सारे विद्वान जो थे उसको हर्ष ने आश्रय दिया था। Mayur the writer of Mayur Shatak, ठीक लगाना इन सबको जितने भी बुक्स और राइटर हैं उनको। Mayur the writer of Mayur Shatak and the Surya Shatak, Banabhatta the writer of Harshacharita and Kadambari, very very important because Banabhatta was the court poet of Harshvardhan. Banabhatta जो था वो Harshvardhan का कोर्ट पोएट था। तो बाणभट्ट ने कौन कौन सी बुक्स लिखी थी? Harshacharita and Kadambari, Bhartrihari, Matang Diwakar, Jayasena and so many others publish his own literary creations etcetera. ये सारी बुक्स जो थी वो किसने लिखी थी? बाणभट्ट ने। कौन कौन सी? हर्षचरित, कादम्बरी, भर्तृहरि, मतंग दिवाकर, जयसेन और भी बहुत सारी बुक्स थी। Naganand, Priyadarshika and Ratnavali etcetera. Harsha donated wealth and the villages. Naganand, Priyadarshika और रत्नावली ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हर्ष की खुद के क्रिएशन थे। यहाँ इतना मेंशन नहीं किया गया है, शॉर्ट में लिखा है। नागानंद, प्रियदर्शिका एंड रत्नावली एक्सेट्रा ये जो थी उसकी वो हर्ष के खुद के क्रिएशन थे, मतलब इसका राइटर कौन था? Harshvardhan खुद था। कौन कौन सा? नागानंद, प्रियदर्शिका और Ratnavali. Harsha donated wealth and villages for the promotion of expansion of education. Nalanda University was the premier center of education. Besides Nalanda University, Vallabhi and the uh, Gurukul ashrams and the Viharas etc. were also important centers of education. Harsha thus endeavored to raise the mental levels of his people. Along with having much attention for rise of Buddha religion, Harsha praised on system of tolerance in other religions and due to the protections uh, to the achieve his main aim for promotion and expansion of the knowledge. Harsha financed literary persons and protected their generous, uh, genuine interest. Uh, we remember Harsha as a great patron of religion and knowledge.